नमस्कारम everyone, welcome back to our channel Baat Pate ki। मैं हूं दीपा। आज का वीडियो उन सभी के लिए है जो castor oil इस्तेमाल करते हैं या फिर करना चाहते हैं, क्योंकि castor oil के benefits तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन कुछ मिस्टेक्स, कुछ खास मिस्टेक्स हम सभी ज़्यादातर कर रहे होते हैं castor oil लगाते वक्त। तो आज हम बात करेंगे कुछ खास मिस्टेक्स के बारे में castor oil लगाते वक्त, ताकि हम castor oil का पूरा पूरा बेनिफिट उठा सकें। अब अगर castor oil के benefits के बारे में बात करें तो इसके बहुत सारे benefits हैं। इसको जो है इंजेस्ट भी किया जा सकता है, जो कि ज़्यादातर जो है वो कॉन्स्टिपेशन के पर्पज़ के लिए यूज़ होता है। जब एक्सेसिव कॉन्स्टिपेशन हो जाती है तो castor oil को इंजेस्ट किया जाता है और इसके साथ साथ castor oil को सुपरफिशियली स्किन पे भी अप्लाई किया जाता है। अब हम बात कर रहे हैं कि सुपरफिशियली अगर हम स्किन पे castor oil अप्लाई करते हैं तो इसके बहुत सारे पोटेंशियल benefits हैं, चाहे वो रिंकल की प्रॉब्लम हो, स्किन लटक रही है, ढीली हो रही है, सैग हो रही है, या फिर डार्क स्पॉट्स नहीं जा रहे हैं, या फिर आंखों के नीचे बहुत ही कालापन आ गया है, झुर्रियाँ आ रही है। इसके साथ साथ castor oil के और भी ज़्यादा पोटेंशियल benefits हैं। ये जो मैंने आपको benefits बताए, ये एस्थेटिक यानी कि हमारे सुपरफिशियली स्किन को एक्सटर्नली सुंदर बनाने के लिए है। इसके साथ साथ castor oil के और भी ज़्यादा बहुत ही स्ट्रॉन्ग और पोटेंशियल benefits हैं। लेकिन अगर हम कुछ मिस्टेक कर देते हैं castor oil लगाते वक्त तो उसके जो हमें नुकसान दिखते हैं उसके चलते क्या होता है कि हम castor oil लगाना ही छोड़ देते हैं। तो उससे क्या होगा कि castor oil के जो benefits हमें मिल सकते थे उससे हम जो है दूर हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं castor oil की कुछ खास मिस्टेक्स जो हम करते हैं। अब castor oil की कुछ बूंदें, कुछ ड्रॉप्स ही बहुत मैजिकल काम कर सकती है। ख़ास तौर पे castor oil के बेली बटन पे बहुत ही अच्छे इफ़ेक्ट्स देखे गए हैं, benefits देखे गए हैं। Castor oil को अगर बेली बटन पे अप्लाई किया जाए तो वो एक बेली बटन एक ऐसा पॉइंट है जो कि हमारी पूरी बॉडी में castor oil के benefits को अवेल करवा सकता है। तो ज़्यादातर जो वुमेंस होती है उनको जो है पीरियड्स के टाइम जितनी भी क्रैम्प्स की प्रॉब्लम होती है, मेंस्ट्रुअल पेन में जो प्रॉब्लम होती है, उसमें castor oil के बहुत ज़्यादा benefits होते हैं। और जिनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है वो भी अगर castor oil को बेली बटन पे अप्लाई करें तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। इसके साथ साथ जो स्किन पे एक ड्राइनेस रहती है, रूखापन रहता है, उस प्रॉब्लम में भी castor oil को बेली बटन पे लगाने में बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो जब भी हम castor oil एक्सेस में अप्लाई करते हैं तो ये हम बड़ी मिस्टेक कर देते हैं, क्योंकि हम सोचते हैं कि अगर दो चार बूंद ही बहुत अच्छा काम कर रही है तो हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लग जाते हैं कि उसका बेनिफिट भी हमें ज़्यादा मिलेगा। लेकिन यहाँ पे बहुत ही गलत जो हम स्टेप ले रहे होते हैं Castor oil के फ्यू ड्रॉप्स, दो से चार बूंद ही बहुत अच्छा काम कर जाते हैं। अगर आप ज़्यादा यूज़ करेंगे उससे क्या होगा कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा। जिस जगह पे भी आप castor oil अप्लाई कर रहे हैं, ख़ास तौर पे बेली बटन पे या फिर अपने फेस पे, तो वहाँ पे पिंपल्स बनने लग जाएंगे। तो पिंपल्स या एक्ने की प्रॉब्लम जो होती है वो इन्फेक्शन या एक्सटर्नल बैक्टीरिया जो है पेनिट्रेट कर जाता है स्किन में, इसके कारण होता है। तो इससे बचने के लिए क्या है कि सबसे पहला स्टेप ये होना चाहिए कि दो से चार ड्रॉप्स ही अप्लाई करें अपने बेली बटन पे। और इसके साथ साथ अगर आप फेस पे भी अप्लाई कर रहे हैं तो castor oil को अप्लाई करने से पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लें, उसे ड्राई करने के बाद ही castor oil अप्लाई करें ताकि फेस पे कोई भी बैक्टीरिया या किसी भी तरह का इन्फेक्शन का खतरा ना हो। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ और आ जाती है कि अगर आप castor oil पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये ज़रूर देखें कि castor oil आपकी स्किन पे किस तरह से रिएक्ट कर रहा है। तो थोड़ी क्वांटिटी में castor oil इस्तेमाल करें और फिर देखें कि अगर आपकी स्किन पे castor oil सूट कर रहा है तो धीरे-धीरे आप castor oil की क्वांटिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसके साथ-साथ जिन लोगों की स्किन सेंसिटिव होती है तो उन लोगों की स्किन पे castor oil से थोड़े से, थोड़ी सी रेडनेस भी आ सकती है, रैशेस की प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो उस चीज़ को अवॉइड करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, castor oil को डाइल्यूट ज़रूर करें जिन लोगों की स्किन सेंसिटिव है। तो डाइल्यूट आप किस में कर सकते हैं, आप कोकोनट ऑयल में डाइल्यूट कर सकते हैं या कोई भी ऑयल जो आपकी स्किन के लिए सूटेबल है उस ऑयल में आप डाइल्यूट कर सकते हैं। इसके साथ साथ castor oil की आई हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छे benefits हैं, जैसे कि castor oil जो है वो आँखों में जिनको ड्राइनेस हो जाती है, ड्राई आइज़ की प्रॉब्लम होती है, आँखों में फ्लोटर्स आ जाते हैं, इसके साथ साथ कैटरेक्ट की प्रॉब्लम में भी castor oil बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है। अब इसीलिए castor oil को आँखों पे अप्लाई किया जाता है। अब यहाँ पे कुछ मिस्टेक जो है हो जाती है कि castor oil एक्सेसिवली अप्लाई हो जाता है, तो इसीलिए ये ज़रूरी है कि जब आप castor oil को अपनी आँखों के आसपास अप्लाई करते हैं तो बहुत ही प्रिकॉशियसली उसे अप्लाई करें, क्योंकि जब भी आप एक्सेसिवली castor oil अप्लाई करते हैं आँखों के आसपास, उससे क्या होता है कि आँखों के अंदर इरिटेशन हो सकती है और कुछ इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो castor oil को जब भी आंखों के आसपास लगाया जाए तो कभी भी एक्सेस अमाउंट में ना हो। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आप जो भी ईयरबड होती है, एकदम क्लीन साफ़ सुथरी ईयरबड होती है, उसको castor oil में डिप करके अपने आँख के आसपास वाले एरिया में वहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, आईलिड्स के आसपास अप्लाई कर सकते हैं।
उससे जो है एक्सेसिव जो भी castor oil होता है वो नहीं लगेगा और जितना भी अप्रोप्रिएट अमाउंट होता है उतना ही castor oil लगेगा और इससे आपको पूरा बेनिफिट भी मिल जाएगा। इसके साथ साथ दूसरा तरीका ये है कि आप अपने हैंड्स को बहुत ही अच्छे से वॉश करके, उसे अच्छे से ड्राई करके अपने फिंगर टिप्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Castor oil को जस्ट अपने फिंगर टिप्स पे हल्का सा लगाएँ और उसको हल्का सा जो है अपने आईलिड्स के आसपास नियर द आईज अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही जो है सैनिटाइज तरीके से, साफ़ सुथरे तरीके से। इसके साथ साथ एक और प्रिकॉशन castor oil को लगाते वक्त जो ध्यान रखना ज़रूरी है वो ये कि जब भी आपकी स्किन पे कहीं पे भी कट है, कहीं पे भी कुछ पिंपल है या इन्फेक्शन है, उस जगह पे castor oil को बिल्कुल भी अप्लाई ना करें। उस जगह के आसपास वाले एरिया में आप castor oil लगा सकते हैं। उस पर्टिकुलर एरिया पे जहाँ पे कट है या इन्फेक्शन है वहाँ पे castor oil को ना लगाएं। उससे क्या होता है कि castor oil जो है एक तरह से पूरा कवर कर देता है, एक बैरियर बना देता है एक्सटर्नल हवा से। उससे क्या होता है कि अंदर जो भी बैक्टीरिया होगा कट पे, तो वो एक ब्रीडिंग ग्राउंड बन जाता है और वहाँ पे इन्फेक्शन जो है बढ़ सकता है। इसलिए कोई भी एरिया हो जहाँ पे कट हो या कुछ इन्फेक्शन हो, उस जगह पे castor oil को अप्लाई ना करें। अब नेक्स्ट बहुत ही कॉमन मिस्टेक जो हम करते हैं castor oil को लगाते वक्त कि हम लगा के उसे लंबे समय तक छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब भी castor oil लंबे समय तक हमारी स्किन पे रहता है तो वो अगेन ब्रीडिंग ग्राउंड बन जाता है और फिर इन्फेक्शन होने का खतरा होता है। तो अगर आप अपने हेयर्स पे भी castor oil लगा रहे हैं, चाहे वो डेंड्रफ की प्रॉब्लम के लिए लगा रहे हैं, hair growth की प्रॉब्लम के लिए लगा रहे हैं, लेकिन अगर लंबे समय तक लगा के रखेंगे तो उससे क्या होगा कि डेंड्रफ ज़्यादा हो सकता है, हेयर फॉल ज़्यादा हो सकता है। अब कितनी देर लगा के रखना है, ज़्यादातर जो है वो कुछ मिनट्स, जैसे कि आधा घंटा, एक घंटा तक आप castor oil लगाएं और उसके बाद वॉश कर लें। इसके साथ साथ कितनी देर लगा के रखना है ये आप पर भी डिपेंड करता है। ये चीज़ ऐसी है जो पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। तो अगर आप अपने एक्सपीरियंस से देखेंगे कि आपके लिए, आपकी स्किन पे, आपके हेयर पे castor oil किस तरह से काम कर रहा है, कितनी देर तक आप लगा के रखते हैं, आप पे किस तरह का इम्पेक्ट आ रहा है या बेनिफिट आ रहा है, उस तरह से आप खुद इवेल्युएट करेंगे तो वो और भी ज़्यादा सही रहेगा, जिससे आपको castor oil का पूरा बेनिफिट मिलेगा। जिस जगह पे भी आप castor oil अप्लाई करते हैं उस जगह को साफ़ रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो आपका फेस हो, चाहे आपका स्कैल्प हो, चाहे वो नेवल एरिया हो, उस एरिया को डेली सोप से वॉश ज़रूर करें अगर आप castor oil अप्लाई कर रहे हैं। Castor oil का बहुत सारे लोगों ने इस्तेमाल किया है और उसके ट्रेमेंडस benefits लिए हैं। इसकी एक ख़ास काबिलियत ये होती है कि ये स्किन के अंदर डीप पेनिट्रेट कर पाता है।
Castor oil जो है वो ब्रेस्ट के लम्प्स जो होते हैं या ब्रेस्ट में गांठ हो जाती है, उसमें भी इसके बहुत ही अच्छे इफ़ेक्ट्स देखे गए हैं। तो castor oil को अगर आप इन केसेस में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि ब्रेस्ट पे लम्प्स हो गए या गांठ हो गई, नोड्स बन गए, उस केसेस में भी बहुत सारी वुमेन ने castor oil का इस्तेमाल किया है। जस्ट castor oil को जिस जगह पे लम्प्स है वहाँ पे अप्लाई करके बहुत सारे बेनिफिट लिए हैं। तो इन केसेस में जब भी आप castor oil का इस्तेमाल करते हैं तो इसको सोल थेरेपी ना बनाएं, अपने डॉक्टर की जो ट्रीटमेंट है, अपने डॉक्टर की एडवाइजरी है, उसको पूरा फॉलो करें। साथ ही साथ आप castor oil को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ क्या होता है कि castor oil जब भी आप इस्तेमाल करते हैं तो वो स्पिल ना कर जाए, तो इसके लिए कुछ पैक्स भी आते हैं जो कि आपको अमेज़न पे अवेलेबल हो जाएंगे। Castor oil के पैक्स आते हैं जिसके अंदर जो है आप castor oil लगा के और फिर जिस जगह पे आपको castor oil लगाना है, काफ़ी देर तक कुछ घंटों के लिए आपको अप्लाई करके रखना है, उस जगह पे आप castor oil का पैक बना के वहाँ पे रख सकते हैं ताकि ऑयल का स्पिलेज ना हो या फिर जो आपके क्लोथ्स होते हैं उस पे जो है ऑयल का स्पिल ना हो। तो जो castor oil का पैक्स होता है उसका पर्पज़ ये होता है। अब इसके साथ साथ एक और ज़रूरी चीज़ ये है कि जब भी हम castor oil इस्तेमाल करते हैं तो किस तरह का castor oil हम यूज़ कर रहे हैं ये भी इम्पॉर्टेंट है। अगर हम बहुत ही चीप रेट का या लोकल ग्रेड का castor oil use कर रहे हैं तो हो सकता है उसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल हो, वो किस तरह से सिंथेसाइज किया गया है, किस तरह से castor oil extract किया गया है, तो उससे क्या होता है कि जो उसकी एक्चुअल क्वालिटी होती है वो डिटीरियोरेट हो जाती है। तो जब भी आप castor oil इस्तेमाल करें तो ऑर्गेनिक ग्रेड का जो है एकदम प्योर castor oil इस्तेमाल करें, ऑर्गेनिक castor oil इस्तेमाल करें। तो आज हमने जाने castor oil से रिलेटेड कुछ खास मिस्टेक जो हम कर देते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि हम उसका फ़ायदा नहीं उठा पाते, क्योंकि जब हमें उसके साइड इफ़ेक्ट मिलने लगते हैं प्रॉपर यूज़ ना करने के कारण, उससे क्या होता है कि हम castor oil इस्तेमाल करना ही छोड़ देते हैं, उससे हमें बेनिफिट नहीं मिल पाता। I hope कि आपको आज का ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, इसे शेयर ज़रूर करें अपने फ्रेंड्स को, अपने फैमिली मेम्बर्स को, ताकि ये नॉलेज है ये सभी को स्प्रेड हो सके, सभी इसका फ़ायदा उठा सके। और इसके साथ साथ अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल बटन दबाना ना भूलें, जिससे मेरे आने वाले जितने भी वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, be happy, take care, नमस्कारम।